साथियों क्या आपने कभी पांच लिंग वाला जानवर देखे हैं नहीं देखे हैं तो आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से इसके बारे में संपूर जानकारी दूंगा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो के अंतक जरूर बने रहेगा साथियों इस जीव का नाम है कि डिना यह दुनिया के सबसे बिचीतर जीवों में एक है क्योंकि पक्षियों और मच्रियों की तरह अंडे देता है लेकिन अस्तंधारियों की तरह दूद भी पिलाता है लेकिन इस जीव का सबसे बड़ा रहस्य था इसकी चोव मुखी लिंग जिसे समझने की कोशिस कई सालों से चल रही है अब जाकर अस्टेलिया के कुछ बैग्यानिकों ने इस रहस्य को सुझा लिया है हलाकि अभी इस जीव को लेकर कई अध्यन किये जाने है क्योंकि यह जीव रहस्यों का पुटा रहा है साथियों यह जीव आस्टेलिया में पाए जाने वाला जीव है यह जमीन भुदने वाला जंगली चुह जैसे दंतहीन जानवर है एकडीना के शरीर में चौमुकी लिंग होता है लेकिन यह मादा से समद्ध बनाते समय इनके सिर्फ دो लिंग का ही उपयोग करता है बाकी दो लिंग सिथिल रहते हैं नर एक डीना के पास यह सुविधा प्राकृतिक तोर पे रहती है कि यह एक बार में दो लिंग को ही उत्यजित कर सकता है संबंद बनाने के समय अपनी उत्यजना को पहले दो लिंग से दूसरे लिंगों पो शिप्ट करता है इसी बात से दुनिया भर के बैग्याने को हैरान थी साथियों अन्य अस्तंधारियों की तुला में इनके लिंग का आकार और बनावाट भी कुछ अलग है क्योंकि यह अपने लिंग का उप्योग शिर्फ और शिर्फ परजनन के लिए करते हैं इनसे पेसाब नहीं करते हैं इसलिए यह एक अलग ही रहास्य है साथ ही वा एक डीना जानवर के सरीर में कलोका नाम का अंग होता है जिसका उपयोग वो पिसाब मल के लिए करते हैं मादा एक डिना इन से अंडे भी निकालती है जब लिंग का उप्योग नहीं करते हैं तो उस समय एक डिना अपने पेनिस को सरीर के अंदर छिपा के रखता है यह पेनिस उसके कौळाका के अंदर ही रहता है उत्यजना के समय खुद ब हखुद बहार निकल आता है इनके अंड मेरे को समय सा सरीर के अंदर ही रहते हैं जिफी आंत्य प्यसधारी और पे बाहर होते हैं यस जानवर के विचित्र-प्रजणन अंग के साथ एकifullyनँख या असपर्म भी अजिवाजिवा गृता है पूर perfectly करता है यह आपको एक एक मज़िदार बात बता दो कि या जानमर अगर चोट लगने के बाद ज्यादा गंभी हालत में जख्मी हो जाते हैं तो या खुद भाई खुद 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 ही कर लेते हैं साथियों हमें उमीद है कि हमारे द्वारा दी गई या जानकारी आपको जरूर पसंद आए होगी अगर आपको यह आर्टिकल पसंद आए हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करियेगा और मुझे कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जरूर बताईएगा कि आपको यह आर्टिकल कैसा लगा